आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ ग्रेवी वाली वेज मंचूरियन की रेसिपी। ये मंचूरियन नूडल्स के साथ या फिर फ्राइड राइस के साथ एकदम परफेक्ट जाता है गर्मा गर्म। बहुत ही सिंपल रेसिपी है और बनाना बहुत आसान है।
तो चलिए आज की रेसिपी शुरू करते हैं।
ग्रेवी वाली वेज मंचूरियन बनाने के लिए मैंने यहाँ पे सब्जियों को पहले से काट के रखा है। तो एक कप यहाँ पे मैंने बंद गोभी लिया है, इसके साथ थोड़ा सा शिमला मिर्च, आधा घिसा हुआ गाजर और थोड़ा सा हरा प्याज लिया है। आप इस मंचूरियन की रेसिपी में गाजर और शिमला मिर्च को चाहिए तो स्किप कर सकते हैं, सिर्फ बंद गोभी का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो सबसे पहले क्या करेंगे कि हम एक मिक्सिंग बोल लेंगे और इसमें ये बंद गोभी और हरा प्याज डाल देंगे। प्याज और बंद गोभी में जब आप नमक डालेंगे तो इससे मॉइस्चर रिलीज़ होता है, यानी कि उससे पानी निकलता है। तो इसी वजह से पहले इसमें नमक मिला के हम पाँच मिनट के लिए छोड़ देंगे और इसके बाद इसका पानी स्क्वीज़ करके निकाल देंगे। उसके बाद हम इसका मंचूरियन बनाएंगे। तो यहाँ पे पाँच मिनट हो चुका है, ये देखिए सब्जियाँ थोड़ी सॉफ्ट दिख रही है। तब हम इसे ऐसे मुट्ठी में लेके और ऐसे स्क्वीज़ कर देंगे। जब भी आप कोफ्ता या मंचूरियन बनाएं तो सब्जियों में नमक डाल के पाँच मिनट के लिए छोड़ दें और उसके बाद उसे स्क्वीज़ करके निकाल दें। तो उससे क्या होगा ना, जो आपके कोफ्ता बॉल रहेंगे वो सही बनेंगे। नहीं तो अगर उसमें पानी रिलीज़ होगा तो आपको मैदा, बेसन या कॉर्नफ्लोर जो है वो ज़्यादा इस्तेमाल करना पड़ेगा बाइंडिंग के लिए। तो उससे क्या होगा, मंचूरियन बॉल्स या कोफ्ता बॉल में मैदे का टेस्ट ज़्यादा आएगा। तो यहाँ पर मैंने बंद गोभी और प्याज को निकाल लिया है, ये देखिए। तब हम मंचूरियन बनाने के प्रोसेस में चलेंगे और इस पानी से आप आटा गूंद लें या फिर करी में इस्तेमाल करें, फेंके नहीं। तब हम क्या करेंगे ना कि एक दूसरा बोल लेंगे और उसमें ये सारी सब्जियां डाल देंगे। इसके बाद हम इसमें एक चौथाई कप कॉर्नफ्लोर डालेंगे और उससे थोड़ा सा कम मैदा डाल देंगे। आप चाहिए तो थोड़ा सा इसमें चावल का आटा भी ऐड कर सकते हैं, उससे मंचूरियन बॉल्स थोड़े क्रिस्पी रहते हैं। एक चौथाई छोटा चम्मच काली मिर्च का पाउडर, आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च का पाउडर और स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे। तो मैं यहाँ पे आधी छोटी चम्मच नमक डाल रही हूँ क्योंकि नमक हमने पहले भी डाला था। मिला दें इन सबको। इसे मिक्स करने के लिए पानी का इस्तेमाल नहीं करना है क्योंकि सब्जियों में जो मॉइस्चर है उसी से ही अच्छे से बन जाएगा। अगर आपका मिक्सचर नहीं बन रहा है तो आप इसमें थोड़ा सा मैदा या कॉर्नफ्लोर ऐड कर सकते हैं। तब हम चलते हैं इसके बॉल्स बनाने के प्रोसेस में। तो हाथों को मैंने क्लीन कर लिया है, थोड़ा सा ऑयल लगा है ताकि ये आपके हाथों पे चिपके नहीं। और उसके बाद ऐसे थोड़ा थोड़ा मिक्सचर हम लेके और ऐसे बॉल्स बना लेंगे। जितने बड़े मंचूरियन बॉल्स आपको चाहिए उतने बड़े आप इसे शेप दे दें। ये देखिए, तो सेम तरीके से सारे मंचूरियन बॉल्स बना के रख लेंगे और उसके बाद हम इसे तुरंत फ्राई करेंगे। ध्यान रहे कि मंचूरियन बॉल्स को बना के तुरंत फ्राई कर ले, नहीं तो फ्रिज में रख दे अगर आपको तुरंत फ्राई नहीं करना है तो। तो यहाँ पे मैंने सारे मंचूरियन बॉल्स बना लिए हैं। अब हम चलते हैं इसे तलने के प्रोसेस में। तो इसे तलने के लिए मैंने तेल पहले से गर्म होने के लिए रखा था। तेल का टेम्परेचर जो है वो मीडियम चाहिए, हाई फ्लेम पे नहीं तले, नहीं तो ये ऊपर से ब्राउन हो जाएगा, अंदर से कच्चा रह जाएगा। तो यहाँ पे गैस का फ्लेम मीडियम रखिए और उसके बाद मीडियम फ्लेम पे हम इसे गोल्डन ब्राउन होने तक ऐसे फ्राई कर लेंगे।
तो ये हमारा पहला बैच जो है वो मंचूरियन का फ्राई हो चुका है। सेम तरीके से हम बाकी के मंचूरियंस को फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पे हमने मंचूरियन बॉल्स को फ्राई कर लिया है। अब हम चलते हैं फाइनल प्रोसेस में। तो एक कढ़ाई में दो से तीन चम्मच तेल गरम करें और जैसे ही तेल गरम हो जाएगा हम इसमें ये सारी सब्जियाँ डाल देंगे। तो दो इंच अदरक लिया है मैंने, दो हरी मिर्च ली है, एक बड़ा प्याज लिया है, हरा शिमला मिर्च, लाल शिमला मिर्च और दो बड़े चम्मच बारीक कटी हुई लहसुन। लहसुन का इस्तेमाल मंचूरियन में ज़्यादा होता है। तो जैसे ही तेल गर्म हो जाएगा आप इसमें ये तीनों डाल दें, यानी अदरक, लहसुन और हरी मिर्च, और इसे हम आधे मिनट के लिए पका लेंगे। पका हुआ लहसुन और अदरक का ज़्यादा फ्लेवर अच्छा आता है इसमें। अब हम इसमें ये सारी सब्जियाँ एक साथ डाल देंगे। कलरफुल शिमला मिर्च इसमें अच्छा लगता है इसलिए मैंने यूज़ किया है, लेकिन अगर आपके पास नहीं है तो आप सिर्फ हरा शिमला मिर्च इस्तेमाल करें। सब्जियों को हमें एक मिनट के लिए हाई फ्लेम पे भून लेना है, बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है। सब्जियों में जो क्रंच है वो बना रहना चाहिए। तो यहाँ पे सब्जियों को हमने हल्का सा फ्राई कर लिया है। अब हम गैस का फ्लेम लो कर देंगे और इसके बाद सारे सॉस डाल देंगे। तो एक बड़ा चम्मच Red Chilli Sauce डाल दें, एक बड़ा चम्मच हम इसमें Green Chilli Sauce डाल देंगे। इसके बाद हम इसमें एक बड़ा चम्मच Tomato ketchup डालेंगे। तो यहाँ पे ये Tomato ketchup डाला मैंने। Tomato ketchup के बाद हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा विनेगर, तो आधी छोटी चम्मच विनेगर, एक बड़ा चम्मच हम इसमें Soy sauce, मैं यहाँ पे डार्क Soy sauce का इस्तेमाल कर रही हूँ। फिर हम इसमें थोड़ा सा काली मिर्च का पाउडर, आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च का पाउडर और स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे। ध्यान रहे कि सारे सॉस में नमक रहता है, प्लस मंचूरियन में भी नमक डाला है, तो नमक का इस्तेमाल आपको कम करना है। बाद में गैस ऑफ करने के पहले टेस्ट करके उसके बाद एडजस्ट करें। तो यहाँ पे हमने सारे सॉस को मिला दिया है। अब हम यहाँ पे दो बड़े चम्मच कॉर्नफ्लोर लेंगे और उसमें पानी मिला के इसका एक घोल बना लेंगे। तो यहाँ पे ये देखिए इसमें लम्स नहीं होना चाहिए। कॉर्नफ्लोर से इसकी ग्रेवी बनेगी। तो यहाँ पे ये घोल बना के मैंने रख लिया है। अब हम क्या करेंगे कि पूरा कॉर्नफ्लोर एक साथ नहीं डालना है, थोड़ा थोड़ा करके डालें, क्योंकि हमें जो ग्रेवी की थिकनेस है ना वो हिसाब से एडजस्ट करनी है। तो कॉर्नफ्लोर डालने के बाद मैंने यहाँ पे एक कप के करीब पानी डाला है और इसके बाद ऐसे मिला दिया। तो हम यहाँ पे ग्रेवी वाली मंचूरियन बना रहे हैं तो पानी का इस्तेमाल ज़्यादा करेंगे। तो ये बचा हुआ जो कॉर्नफ्लोर है वो भी मैंने डाल दिया है और इसे ऐसे मिला दें। अब हम इसमें उबाल आने का इंतज़ार करेंगे। जैसे ही इसमें उबाल आएगा ये थिक होना शुरू हो जाएगा। कॉर्नफ्लोर की यही खास बात होती है कि ये ग्रेवी को थिक करती है। तो अगर आपकी जो ग्रेवी है वो थिक हो जाए तो आप उसमें थोड़ा पानी मिलाएं और थिन हो जाए तो थोड़ा सा कॉर्नफ्लोर का बैटर मिलाएं। तो जैसे ही उबाल आ जाएगा ना इसका कलर जो है वो ऐसे डार्क होता जाएगा, ये देखिए। तो अगर आपको ग्रेवी और थिक चाहिए तो आप इसे थोड़ा सा और उबालें, नहीं तो यहीं पे ये मंचूरियन बॉल्स डाल दें। तो हम यहाँ पे ग्रेवी वाली मंचूरियन बना रहे हैं तो यहाँ पे इतने ग्रेवी में हम इसे डाल देंगे। अगर आपको Dry Manchurian बनाना है तो कॉर्नफ्लोर का बैटर जो है वो एक ही चम्मच इस्तेमाल करें और पानी का इस्तेमाल कम करें। तो मंचूरियन बॉल्स डालने के बाद हम इसे ऐसे एक उबाल आने तक पकाएंगे और उसके बाद तुरंत इसे सर्व कर लेंगे।
तो ये हमारा सुपर टेस्टी मंचूरियन जो है वो बन के तैयार हो गया है। तो गैस को बंद किया मैंने और ये देखिए इसका कलर और टेक्सचर कितना बढ़िया है, है ना। तो अब हम इसे सर्व कर लेते हैं। तो सर्व करने के लिए आप इसे एक सर्विंग बोल में निकाल लें और आप इस मंचूरियन को गर्मा गर्म नूडल्स के साथ खाएं या फिर फ्राइड राइस के साथ, या फिर अगर आपको स्टार्टर में खाना है तो आप इसे ड्राई वाला बना के ऐसे ही खा सकते हैं। तो ये हमारा super hot veg Manchurian gravy वाली जो है वो बनके तैयार है। आप इस रेसिपी को ट्राई करें, ये आपकी फैमिली को बहुत पसंद आएगा। अगर आज की रेसिपी ट्राई करने के बाद आपको पसंद आए तो प्लीज़ आप मेरे वीडियो के नीचे लाइक का बटन क्लिक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।